How to fix contact name not showing during call problem in any Samsung M series. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है contact name not showing during call problem को कैसे फिक्स कर सकते हैं। ठीक है, कॉल करते वक्त किसी का भी कंटेक्ट नेम ही शो नहीं होते हैं, तो आपको कैसे ये प्रॉब्लम सॉल्व करना है इस वीडियो पे मैं आपको इसका सॉल्यूशन स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। कंप्लीट सॉल्यूशन फॉलो कीजिएगा, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो अगर कंटेक्ट नेम शो नहीं होते तो आप अपने मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कीजिए, पावर बटन पे प्रेस एंड होल्ड कीजिए और उसके बाद रिस्टार्ट करके रिसेंट बटन पर क्लिक कीजिए, क्लोज ऑल पे क्लिक कीजिए और क्लोज़ कर दीजिए। ठीक है, क्लोज़ करने के बाद आपको जाना है सेटिंग पर। ठीक है, स्क्रॉल डाउन करना है, ऐप्स पर जाना है और सबसे पहले आपको जो है कंटेक्ट्स सर्च करना है। कंटेक्ट्स पर जाके आपको क्या करना होगा, इसका स्टोरेज पे क्लिक करना है, क्लियर डाटा पर क्लिक करके ओके कर देना है। डेटा क्लियर करने के बाद बैक करें, इसका सारे परमिशंस को वन बाय वन अलाउ करें। ठीक है, नेक्स्ट पे आपको बैक करना है और उसके बाद आपको दोबारा से स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे जाना है। नीचे आपको मिलेगा दोस्तों यहाँ पर फ़ोन सर्विस। ठीक है, यहाँ पे फ़ोन सर्विस आपको मिल जाएगा। फ़ोन सर्विस पे क्लिक करने के बाद आपको स्टोरेज पे क्लिक करना है, क्लियर डेटा पर क्लिक करना है, ओके कर देना है और डेटा क्लियर करने के बाद आपको सिंपली बैक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको इसका परमिशंस सारे के सारे अलाउ करना है एंड then आप जो है दोस्तों अपने मोबाइल को रिस्टार्ट करें और यहाँ कंटेक्ट्स पर जाइए। ठीक है, कंटेक्ट्स पर जाइए, कंटेक्ट्स का ऑप्शन नीचे में आपको मिल जाएगा और उसके बाद क्लिक कीजिए थ्री लाइंस पर। ठीक है, थ्री लाइंस पर क्लिक करके आपको ऑल कंटेक्ट का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है उसमें क्लिक करना है और ऑल कंटेक्ट ही आपको सेलेक्ट करना है। तो जैसे आप ऑल कंटेक्ट को यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं तो दोस्तों आपके सारे के सारे कंटेक्ट्स यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा और अभी कॉल करते वक्त दोस्तों आपको कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी इश्यू, कोई भी दिक्कतें नहीं होगा। ठीक है, कॉल करते वक्त स्क्रीन पे कॉलर नेम भी शो होगा और आपका प्रॉब्लम भी फिक्स्ड हो चुका होगा। और दोस्तों अगर आपका मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है तो मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट ज़रूर करना। ठीक है, इस तरीके का आपको, आपको जो है कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा कभी भी अगर आपका सॉफ्टवेयर अपडेट रहते हैं। आप सारे साथ में दोस्तों क्या कर सकते हैं, मोबाइल को सेफ रिबूट भी कर सकते हैं। पावर बटन पे टैप एंड होल्ड कीजिए, पावर ऑफ का बटन मिलेगा, पावर ऑफ में भी प्रेस करके रखिए, यहाँ पे ग्रीन बटन पे क्लिक करके सेफ रिबूट कर दीजिए अपने मोबाइल को और उसके बाद उससे भी फिक्स्ड हो जाएगा। साथ ही साथ कॉलर आईडी को भी इनेबल कर लीजिए, ठीक है। फ़ोन सर्विस पर क्लिक कीजिए, थ्री लाइंस पर जाइए, सेटिंग पर जाइए और यहाँ पे दोस्तों कॉलर आईडी, तो इस बटन को इनेबल कर लीजिएगा, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, ट्रू कॉलर के एक एप्लीकेशन आते हैं, उसको भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। इससे क्या होगा, अननोन पर्सन का भी नंबर आपको, ठीक है, आते हैं तो आपको नेम भी शो हो जाएगा। तो ट्रू कॉलर भी आप यूज़ कर सकते हैं ऐसे डिफ़ॉल्ट डायलर। तो ये सारे ऑप्शन है दोस्तों आपके पास जिसके मदद से प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.